हेलो मेरा पयारे दोस्तों यहां पर बन रहा है बेदी नीट चीलका और मैं इसका के इडली बना रही हूँ तो इतना तु इतना अड़ी बेदी आनी चामौन जाने Тठी घर्मी में होय चावाल ना तो की एक तुमान कर्म जाने तो आशते बन दुद एन संदे टूंक मैं इसका एडली भी बना रही हूँ तो मैं तोड़ा चावाल डाल करके सोप कर जी थी और काफी अच्छा दोस्ते यह बन गया अब यह फाइनल खतम हो गया मैं इनको बोली कि अब गर्मी में तोड़ा यह गम लाईएगा ठंडे में ठीक रहता है खाना बटा भी काफी हैवी हो जाएगा तो गप्शप करते वे धेर सारा हम लोग पच्छिल का बन गया और मेरा एडली भी काफी कमाल का बना था तो यह बैंबू वाला बास्केट मेरे पास काफी दिन से था हभी गया थे बिंधा चल और इसमें परशाद लाया थे तो मैं इसका सोच रही थी क्या बनाओ तो फानिली मैं इसका एक लैंप बना दी काफी खुश्रत लग रहा है बस इसमें लाइट लगाना बाकी है दोस्तो गुड इवनिंग में प्यारे दोस्तो अभी मैं रेडी होगी और मैं जा रही हूँ जब पूजा है वहां होगा सीव चर्चा तो चलिए चलते हैं तो थोड़ा बहुत में सूट कर लूगी तो आगे अपनी फ्रेंड के गर और यहां पे रखी है यह सीव चर्चा तो बोले प्रेंड कार यह सीव चर्चा तो आगे अपना। आपान उदान प्रूनी औरिवा रिभल रिट साथ वार्स आपान उद्ति अपर वड़ेव आन दुनी तमा आपे देज्करिक्या मैं उट्रश देएपने साथ नुक्र치धोर्स आपूणी आन पाइव नुक्नि पार नचाप वार्स आपान संडितों तमर्स मुप जो तो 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 यह मैं वीडियो बनाएंगें क्वहूं नेक्स जे मॉर्निंग का उसके बाद में कुछ भी शूट नहीं कि ती दोस्तों और ये बावल में मैं आज मैं सोची कि आज फ्रेस पूल डाल देते हैं तो दो दिन अराम से ये चल जाएगा तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ गुविन भोग चावल में मश्रूम डाल करके तहरी तो मश्रूम तहरी काफी अच्छा लगता है तो गुविन भोग चावल को मैं सुबा में उठकर के सोक करके रख दीती और इसे मैं थोड़ा गरम मसाला और प्याज में अच्छे से बहुन रही हूँ और इधर बगल में थोड़ा सा मैं लाल कर लेती हूँ मस्रूम को तो चाहती तो मैं कुगर में कर सकती थी बट कुगर में वैसा लाल नहीं हो पाता है तो यह पतला कड़ा है काभी अच्छा इसमें गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब मैं इसमें डाल दूँगे इसके बाद थोड़ी दिर में चावल के साथ भी इसे अच्छे से भूनूँगे तो बासमती राइस में भी दोस्तों बहुत अच्छा तहरी बनता है बट गुविन भोग चावल में मुझे लगता है सबसे ज़्यादा टिस्ची लगता है बहुत कमाल का लगता है तो हम लोग एकदम फेवरेट हो गया है तो हभी का ड्यूटी हुआ है तो यह बोले कि मेरे लिए काम करो तुम टिपिन बना दो यह तहरी तो काफी अच्छा रहेगा तो फ्रूट्स और सैलेड का लूँगा उसके बाद ये मेरा दोपहर का लंच हो जाएगा तो अलगे हातों में क्या की धीर सारा बना ली कि हम लोगा ब्रेक फास्ट भी हो जाएगा इसका दिखिए एक सीटी लगाई थी उसके बाद इसका स्टीम जब अपनी निकल गया तब मैं खोली ढखकन और इतना पढ़िया चावर है ना विदम भुरुरा बनाया दोस्तों की Jaid something. तो इसमें हेल सारा कजू किसमिस डाल करे भी आप बना सकते हैं वर मैं नहीं बनाती है किनी कीज मेरा बेटा बिल्कुL पसं नहीं है अगर मैं मैं इसमें किसमी काजू डाल दूगी तो बिल्कुल नहीं खाएगा तो उपर से हवी को बुले के डाल के मिला दूकिया तो बूल रहे कि नहीं रहने दो तो बच्चों का थुड़ा सा नकड़ा है न थोड़ा बहुत तो क्या करिएगा सहना ही परता है तो हवी का अच्छे से टीपिन में भर दी ताकि इनका आराम से हो जाए तो बूले कितना और लबा लब मत भरो थरा निकाल दो मैं बहुत जादे ही बना दिये हैं आराम समनों का ब्रिकफास्ट हो जाएगा तहरी का ही गर्म गरम तो इनका तो लैंच है अच्छे से ढाल दी इसमें और ले जाके देती हूं तो ये इसमें धेर सारा सालेड लिए हैं तो फ्रूट्स खा लिए हैं और ले जाएंगे जिसे ये रास्ते में खाएंगे ट्रिन में तो मिस्टर हभी अब निकलेंगे आज सुबह सुबह दोस्तों ब्रेकफास्ट वाला काम मेरा हो गया और मौसम दोस्तों बहुत ही ज्यादा अच्छा गया है तो सुबह में हभी बॉल रहे थे मैं उठा था तो मौनिंग पर नहीं गया क्योंकि टाइम नहीं था तो सुबह साथ बजे ही निकल रहे हैं चार बजे उठे थे और साथ बजे दोस्तों मेरा ब्रेकफास्ट बन गया आज तो बोले हलका हलका बुंदा बांदी हुआ था तो मैं तो नहीं मायम से गायो यन कर्ण मनी कोड़े बर्योंर मिल तो मेरी लडो रानी उठी हुई है तो चलिए उसलिए उसे ले जाकर मैं यह जूस दे देती हुँ तो आज उसे इस तरह से खाने का मन नहीं कर रहा था बोली ममा मैlenे ले लीए जूस मना ले जाकर दे देती हूँ चलिए तो बेटी को बहुत पसंद आया और क्या चाहिए इस रूम का आज मुझे बेट शुट चेंज करना था तो चलिए आज इसे चेंज कर देती हूँ बेटा मेरा सो रहा था मैं उसे बोली जौ तुम उस रूम में सो तो चला गया बगल वाले रूम में और इसका बेट शुट चंज कर देती हूँ और यहां पर बच्चों के रहते हैं बहुत सारे समान दो स्टेडी टेवर जिसे मैं इसी तरह छोड़ देती हूँ और हटा के साइट से मॉपिंग कर दूँगी और यह बेट शीट को ले जाके वाशिंग मशिंग में डाल देती हूँ एक दुख कपड़े अभी और निकलेंगे साथे साथ डाल के चला दूँगी तो देख रहें दसते कितना अच्छा हवा चल रहा है इसमें बहुत दिनों से सोच रहीं कुछ प्लांट लगाऊंगी बट सोचते सोचते काफे दीन हो गए और इतने गर्मी में बिल्कुल मुझे कुछ एक्स्ट्रा काम करने का मन नहीं कर रहें और यहां मेरा मनी काफी ज्यादा लंबा हो गया और बहुत ही खुबसूरत लग रहा है अभी शोफा कमबेट को थो खाषा डेस्टींग कर देती हूँ तो काफी यूजस्का है दों से खाल थ्योख और नहीं जॐसे अपने भी तो खोल कर देतीINT और कभी एकांत में मन नहीं लगता है, लगता है कहां एकांत में बैठे तो यहें पर बैठ जाते हैं, काफी अच्छा लगता है तो थोड़ा सा डस्टिंग में अपने यह बटरफ्लाई में भी कर दे रही है सबसे खुबसरत दोस्तों मेरा DIY यह मेरा बटरफ्लाई है मैं सोची थी कि मैं ऐसा कुछ बनाओंगी और बन भी गया और मुझे अभी भी विलिब नहीं होता है कि इतना खुबसरत यह मेरे से बन गया और बाहर का नजारा देखिए दोस्तों कितना सुहावना मौसम है सो फ्रेंस वीडियो को यहीं पर इंड करते हैं और मिलते हैं दस्तों नेक्स्ट वीडियो में तिल जन बाइबार और सफ लाव और अलवेश स्माइल